हेलो दोस्तों, नमस्कार, मैं प्रिंस आपका एक बार फिर से स्वागत करता हूं SCORE MORE में। देखिए, रेलवे की तरफ से नोटिस जारी किया गया है फ़ी रिफंड के रिगार्डिंग। जी हाँ, जो आपने NTPC का एग्ज़ाम दिया है उसका फ़ी अब रिफंड किया जा रहा है। जो जो कैंडिडेट्स अपीयर हुए हैं एग्ज़ाम में उनके अकाउंट में उनका फ़ी रिफ़ंड किया जाएगा। तो उसके रिगार्डिंग एक नोटिस जारी किया गया है। मैं नोटिस आपके सामने बता दूं और इसको डाउनलोड करने के लिए मैं लिंक भी दे दूंगा अपने डिस्क्रिप्शन में, आप जाकर वहां से नोटिस डाउनलोड भी कर सकते हैं। ये रेलवे के हर एक जोन के वेबसाइट पर आपको देखने को मिल जाएगा। तो ये नोटिस जारी किया गया है आज ही 6 अगस्त को। इसमें क्या बताया गया है देखिए मैं आपको बता दूं। तो NTPC यानी कि नॉन टेक्निकल पॉपुलर कैटेगरी का जो एग्ज़ाम हुआ था, जिसका मतलब एप्लीकेशन नंबर था ये क्या एक दो हज़ार उन्नीस करके। तो ये एग्ज़ाम कब से शुरू हुआ था आप लोगों को पता होगा कि 28/12/2020 से, यानी कि 28 दिसंबर से एग्ज़ाम शुरू हुआ था और अभी जाके इसका सेवन्थ फेज कंप्लीट हुआ 31 जुलाई को। तो ये सात फेज़ में टोटल ये एग्ज़ाम हुआ था। इसके लिए जो जनरल कैंडिडेट्स हैं इनके इनसे पाँच सौ रुपये लिया गया था और ओबीसी वालों से, सॉरी एसटी एससी वालों से कुछ कम लिया गया था। तो इन सबका जो फ़ी है उसको वापस किया जा रहा है। उसमें से जो जनरल कैंडिडेट्स हैं उनसे सौ रुपये इसमें कट किया जाएगा और S T S C candidate से सौ रुपये कट किया जाएगा। तो यानी कि कुल मिला के S T S C candidate को ढाई सौ रुपये वापस किया जाएगा और साथ साथ जनरल कैंडिडेट जो हैं इनको चार सौ रुपया वापस किया जाएगा। लेकिन ये पैसे जो हैं किस तरह से वापस किए जाएंगे इसके लिए कुछ प्रोसीजर है जो आपको फॉलो करना पड़ेगा। ऐसा नहीं है कि आपने बस एग्ज़ाम दे दिया आपका पैसा वापस आ जाएगा। देखिए इसमें बताया गया है क्या, और बहुत ज़रूरी है आपको जानना, क्योंकि इस बीच इन दो सालों में, क्योंकि फॉर्म आपका भरा था 2018 में, अब ये हो रहा है 2021, इन दो तीन सालों में बहुत सारा चीज़ बदला है। बहुत सारे बैंक जो हैं आपस में मर्ज हो गए हैं, उन सबका I F S C code वगैरह चेंज हो गया है। इसलिए रेलवे ने स्पेशली नोटिस जारी करके ये बताया है कि आपको ये सारा कुछ काम करना पड़ेगा। क्या काम करना है देखिए मैं आपको बता दूं। The applications have been received almost two year back, ऐसा बताया कि दो साल पहले ये फॉर्म भराया था। In the intervening period changes might have been occurred in the account details of the candidate. तो इसमें बहुत सारे अकाउंट डिटेल्स में चेंजेस आए हैं। क्या क्या चेंजेस आए हैं तो ड्यूरिंग स्क्रूटनी, स्क्रूटनी के दौरान पता चला it is observe that large number of payments were made from same account number. बहुत सारे लोग क्या होते हैं कि आप कैफ़े में जाके फॉर्म भरवा लेते हैं तो कैफ़े वाला क्या करता है कि सारे पेमेंट्स में अपना ही डिटेल्स डाल देता है। तो रेलवे वाले जब स्क्रूटनी किए तो उनको यह पता चला कि same account number same I F S C code से बहुत सारा पैसा, मतलब बहुत सारे फॉर्म्स का पैसा आया हुआ है। तो ऐसा करना वापस करने के लिए बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम खड़ा कर सकता है। तो इसलिए रेलवे ने नोटिस ये जारी करके इसमें बता दिया है आपको प्रॉपरली कि अब जितने कैंडिडेट हैं सबको अपना personal account number, I F S C code, bank details जो भी है वो आपको डालना पड़ेगा। क्योंकि रेलवे ने ऐसा कह दिया, आगे मैं दिखाऊंगा आपको लिखा हुआ, कि एक अकाउंट नंबर पे एक ही जन का फ़ी वापस हो सकता है। तो इसलिए आप लोग सतर्क हो जाएंगे कि यदि एक अकाउंट नंबर है उसी में एक ही जन का फ़ी वापस होगा, उस अकाउंट नंबर पर दूसरे का किसी का पैसा वापस नहीं आएगा। अब क्या होगा तो देखिए इसके लिए बैंक क्या, रेलवे क्या करने वाला है, तो वो लिंक अपना जारी कर दिया कब से, ग्यारह आठ से लेके, यानी ग्यारह अगस्त से लेके इकतीस अगस्त तक ये लिंक जो होगा वैलिड रहेगा। आप अपने रेलवे वेबसाइट पर जाएंगे या फिर लिंक जो है मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा किस लिंक पे आपको जाकर रजिस्टर्ड करना है, या फिर आपके फ़ोन में ऑलरेडी एसएमएस आएगा, जिस नंबर को आपने फॉर्म भरते समय डाला है उस पर एसएमएस आएगा, उसके साथ एक ओटीपी भी आएगा, जिसके सहारे आप लोग अपने बैंक डिटेल्स को करेक्ट कर सकते हैं। देखिए इसमें कहा गया है कि all candidates have appeared in C B T one, यानी कि जितने कैंडिडेट्स जो सी बी टी वन में अपीयर्ड हुए हैं, जी हाँ जितने लोग अपीयर्ड हुए हैं, क्योंकि ये फॉर्म करोड़ों में था और लगभग 40 से 50% के आसपास ही लोग अपीयर्ड हुए हैं, बाकी लोग एग्जाम में अपीयर्ड ही नहीं हुए हैं। तो जितने लोग एग्ज़ाम में बैठे नहीं हैं उनको तो पैसा भूल ही जाना, उनका पैसा वापस नहीं होना है, लेकिन जितने लोग एग्ज़ाम में बैठे हैं उनका पैसा वापस होगा और ये प्रोसीजर फॉलो करेंगे तभी वापस होगा पैसा, वरना पैसा वापस नहीं होगा। देखिए क्या कहा गया है, advise to provide their bank account details for getting refund. क्या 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 करना होगा, तो they are requested to ensure that the bank account number and the IFSC code entered as correct. आपको यह जाके इंश्योर करना है उस लिंक को खोल के कि हाँ आपका अकाउंट नंबर और जो आपका आईएफएससी कोड है वो करेक्ट है। And check it carefully before submitting, और इस मॉडिफिकेशन को सबमिट करने से पहले आपको इसको पूरी तरह से चेक कर लेना होगा कि हमारा प्रॉपर सही है या नहीं। It may be noted that modification of bank details after submission will not be possible, यानी एक बार जब आपने सबमिट कर दिया तो इसको फिर से मॉडिफाई करना असंभव हो जाएगा, ऐसा उन्होंने बता दिया है। RRB shall not be responsible for any failure of refund on account of incorrect details. ठीक है, रेलवे ने पहले ही कह दिया कि मैं किसी तरह का जिम्मेवारी नहीं लूँगा यदि आपने कोई भी चीज़ गलत डाली है तो। अब यहाँ पे कहा गया है नोट क्या क्या है, आप लोग ध्यान से देखेंगे तो लास्ट डेट है इसके लिए सबमिशन का इकतीस अगस्त, इकतीस अगस्त से पहले आपको अपना बैंक डिटेल्स दे देना होगा। रिफंड जो होगा वो देखिए कहा गया है कि आपको वेरीफाई किया जाएगा, उसके बाद आपके बैंक में भेज दिया जाएगा। इनकरेक्ट या इनकम्प्लीट जो होगा उसके लिए ये रिजेक्ट कर दिया जाएगा। No refund will be given if a candidate fails to submit the bank details, यानी कि आपने अपने बैंक डिटेल्स इस तरह से सबमिट नहीं किया तो आपका फेल हो जाएगा, आपका पैसा नहीं आएगा। Only one refund per bank account will be allowed. देखिए इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा, केवल एक बैंक अकाउंट में एक ही जन का पैसा वापस होगा, इस पे ध्यान दीजिएगा। Only one refund per bank account will be allowed. ऐसा नहीं है कि अपने भाई के लिए भी एक ही अकाउंट नंबर डाल दिए, अपने लिए भी एक ही अकाउंट नंबर डाल दिए, क्योंकि कई लोग ऐसे हैं कि एक जन फॉर्म भरा तो उसी अपने भाई का भी कटवा दिए पैसा, उसी से अपने दीदी का भी कटवा दिया और एक ही अकाउंट नंबर डाले हुए हैं, तो ऐसा नहीं करना, ये गलती हो जाएगी। आपको अपना अपना पर्सनल अकाउंट नंबर डालना पड़ेगा, तभी आपका पैसा वापस होगा। अब लास्ट बात जो है खास वो देख लीजिए, the link of filling up bank account details along with O T P, O T P किस लिए, लॉगिन करने के लिए, Will also be shared through SMS, या तो एसएमएस से दिया जाएगा या फिर एंड ईमेल, या फिर ईमेल से दिया जाएगा to registered mobile number and email ID if the candidate concern. यदि कैंडिडेट कोई जिस वीवीटी में बैठा उसके अकाउंट नंबर, मतलब ये जो जनरेट करने का जो लिंक है, यदि मॉडिफिकेशन का जो लिंक है, या तो उसको एसएमएस से मिल जाएगा या फिर उसके ईमेल आईडी पे उसको सेंड कर दिया जाएगा। तो उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, किस तरह से फ़ी वापस लेना है ये आपको समझ में आया होगा। यदि ये समझ आया होगा तो अपने दोस्तों को ज़रूर शेयर कर देना ताकि उनका ये पैसा इस विधि से वापस आ सके। क्योंकि मैं सारे वीडियो को शेयर करने के लिए नहीं करता हूँ, इसको इसलिए कर रहा हूँ ताकि ये सबके मतलब अच्छाई के लिए बात है, क्योंकि सबका पैसा वापस होना चाहिए। ऐसा ना हो कि किसी की गलती हो जाए या फिर लोग इस अपेक्षा में रहे कि हमने तो भरा था उस समय भरने के समय, तो ये दिक्कत कर जाएगा, ठीक है। क्योंकि इस बीच में बहुत सारे बैंक आपस में मर्ज हुए हैं। देखिए जैसे मैं बता दूं आपको, इंडियन बैंक जो है उसके साथ इलाहाबाद बैंक मर्ज हो गया है, तीन दोनों का I F S C change हो गया, इस तरह से बहुत सारे बैंक मर्ज हुए हैं। तो आपको ये चीज़ ध्यान में रखना होगा और उसको मॉडिफाई कर लेना होगा। धन्यवाद।